गरीब पिछड़ों की पार्टी है वीआईपी। पार्टी के सुप्रीमो हैं मुकेश सहनी। अति पिछड़ा पॉलिटिक्स कर रहे हैं, निषादों के आरक्षण की मांग कर रहे हैं, सड़क पर उतरेंगे लेकिन चार करोड़ के रथ से। बस ऐसी जिसमें 18 रैकेट सोने का इस्तेमाल किया गया है। मुकेश सहनी शहर शहर जाएंगे और अपने वोटरों के सामने पार्टी की बात रखेंगे और शपथ दिलाएंगे। ये तो एक नेता की तैयारी आपने देखी, अब आपको इनके पीछे के आयोजन में लगे लोगों का निस्वार्थ भाव भी दिखाते हैं। हमारे संवाददाता ने जायजा लिया रथ यात्रा का और हो रही इस तैयारियों को लेकर, तो देखिए कैसे फ्लैक्स की तैयारियों में लगे कार्यकर्ता ने जवाब दिया।
कभी महागठबंधन तो कभी एनडीए के साथ रहने वाले मुकेश सहनी पिछले कई महीनों से अकेले पड़े हुए हैं। हाल ऐसा है कि न ही इंडिया की बैठक में उन्हें बुलाया गया, न ही एनडीए की बैठक में उन्हें बुलाया गया है। सन ऑफ मल्लाह अब अकेले ही बिहार की राजनीति में अपनी राजनीतिक भविष्य तलाश रहे हैं। ऐसे में कल से मुकेश सहनी निषाद आरक्षण यात्रा निकालने वाले हैं, जिसको लेकर राजधानी पटना में तैयारी जोरों पर है। और सबसे पहले आप ये तस्वीर देखिए, जहां पर होर्डिंग पोस्टर जो है वो बनाए जा रहे हैं और उसके लिए लकड़ियां जो है वो काटी जा रही है। और आपको बता दें कि करीब चालीस हजार होर्डिंग पोस्टर ऐसे बनवाए जाएंगे जिन पर लिखा होगा कि आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं। अब सबसे पहले तस्वीर देखिए, जहां पर एक वीआईपी के कार्यकर्ता हैं जो कि जिनका एक पैर नहीं है और ये पार्टी के लिए फ्री में ये बना रहे हैं, होर्डिंग पोस्टर बना रहे हैं। सबसे पहले हम इनसे बातचीत करेंगे। क्या नाम है आपका?
भविष्य सहरसा से।
कहाँ से आए हैं? सहरसा से।
हम्म।
आ, कब से बनाते हैं आप ये सब चीज़?
ये सब बनाते हैं एक दो महीना से पहले।
अच्छा, तो किसके लिए बना रहे हैं ये सब?
ये Mukesh Sahani VIP party
VIP party के लिए। पैसा ले रहे हैं कि फ्री में बना रहे हैं?
फ्री में बना रहे हैं।
फ्री में काहे बना रहे हैं? आप मेहनत कर रहे हैं तो फ्री में काहे बना रहे हैं?
वो मेरा दवाई दारू वहाँ सेवा संस्कार कर रहा है वहाँ पर।
अच्छा, मतलब पार्टी की तरफ से आपको मिलता है।
हाँ,
ऐसा क्या आपको मुकेश सहनी में दिखता है जो आप मुकेश सहनी के लिए ऐसा काम कर रहे हैं? क्या दिखता है आपको उनमें?
कोई दिक्कत नहीं हमको।
मतलब मुकेश सहनी में क्या अच्छाई दिखती है आपको जो आप उनके लिए काम कर रहे हैं फ्री में करने को तैयार?
हम उनके लिए काम करते हैं कि मेरा वो सेवा संस्कार करता है, खाना पानी देता है, इसलिए हम काम करते हैं।
हम्म, हम्म, मतलब आपको अच्छे नेता लगते हैं।
हाँ, अच्छा नेता लगता है वो।
कितना अभी तक होर्डिंग बना लिए हैं आप? ये जो बना रहे हैं लकड़ी से, कितना फ्रेम अभी तक बना लिए हैं?
चार हजार।
चार हजार।
हम्म।
चलिए, तो हम वीआईपी के प्रवक्ता हैं देवज्योति जी, हम उनसे बाकी की बातचीत करेंगे। देवज्योति जी, कैसे तैयारी चल रही है आप लोगों की इन सब चीजों को लेकर के?
देखिए, पार्टी का जो नारा है हमारे नेता ने दिया है कि आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, और ये नारा आज से नहीं 2014 से ये नारा चल रहा है और आज के 2023 में हम लोग खड़े हैं। 2024 की लोकतंत्र का सबसे बड़ा महापर्व आने वाला है, तो पार्टी का नारा है कि आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं। तो सारे लोग कार्यकर्ता जितने भी लोग हैं लगे हुए हैं, इस आरक्षण की मांग को जो है हम लोग बुलंद करेंगे और आरक्षण केंद्र से हम लोग मांग रहे हैं और केंद्र हम लोग को उम्मीद है कि केंद्र जो है इस आरक्षण को।
चलिए उस पर बातचीत करेंगे। पहले इन लकड़ियों के बारे में बताइए कि ये कैसी तैयारी हो रही है और क्या-क्या हो रहा है।
देखिए, अब ये टोटल हमारा चालीस हजार ये लग रहा है, ये जो कटआउट होता है, जैसे ये है, ये आपका बारह बाई आठ का एक है, तो ये बारह बाई आठ में जो है इसमें फ्लेक्स लगेगा। और देखिए बांस, वहाँ बांस भी और वहाँ पड़ा हुआ है, टोटल बांस जो है, ये लोग कार्यकर्ता हैं, ये लोग बना रहे हैं अपने मन से। हम लोग पैसा मिल नहीं रहा है, पैसा मांगेंगे तो क्यों नहीं मिलेगा?
पैसा नहीं मिल रहा है इन लोग को,
ये वर्कर है हमारा, डेडिकेटेड वर्कर है। आदरणीय सन ऑफ मला मुकेश सहनी जी को ये लोग दिल से चाहने वाले लोग हैं। तो ये ये लोग और पैसा मांगेंगे तो क्यों नहीं मिलेगा पैसा, लेकिन ये पैसा लेना ही नहीं चाहते हैं ये लोग।
मतलब ये लोग फ्री में फिर खुद से फ्री में काम कर रहे हैं।
और देखिए बना रहे हैं और ये विकलांग हैं और ये टोटल ये पिछले दस दिन से बना रहे हैं, करीब करीब चार हज़ार हमारा भी बन चुका है और उम्मीद है कि आज रात भर में जो है और कुछ स्ट्रेंथ इसमें लगा रहे हैं। हम लोग टोटल चालीस हज़ार कटआउट पूरे बिहार में हमारा लग लग जाएगा।
चलिए, आपकी इस यात्रा का स्वरूप क्या होगा, कल कहाँ से शुरुआत होगी और
ये कल पटना में जो है हमारा रथ घूमेगा, जो निषाद संकल्प रथ है वो पटना में घूमेगा। कल पटना पूर्वी में घूमेगा, परसों पटना और पाली में भी घूमेगा। टोटल फर्स्ट फेज का एक लिस्ट जारी कर दिया गया है, वो आपको वो लिस्ट हम दे भी देंगे। और ये रथ जो है सौ एक सौ एक दिन का यात्रा है, हमारे नेता करेंगे और संकल्प यात्रा है। और सही संकल्प यात्रा में आपने
क्या संकल्प लिया जाएगा आपके नेता के तरफ से?
नहीं, नहीं, निशा आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, नारा है ये।
चलिए, अगर मान लीजिए किसी गठबंधन ने आपको आरक्षण की बात नहीं कही, गठबंधन नहीं हुआ, तो क्या अकेले चुनाव लड़ेंगे लोकसभा में?
आरक्षण लड़े नहीं क्या, बोचाहा में नहीं लड़े, सिमरी बख्तियारपुर में नहीं लड़े, कुंड, अरे भाई मतलब आप एक चीज जान लीजिए, जेपी आंदोलन का नाम सुना होगा आपने, जेपी, जेपी कभी कोई हाउस के मेंबर बने थे क्या?
जीत नहीं पाए थे मगर
कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जेपी थे क्या? जेपी कभी मेंबर ऑफ
क्या मुकेश सहनी दूसरे जेपी बनेंगे क्या?
क्यों नहीं बन सकते हैं भाई? जब आंदोलन है, जब उन्होंने कह दिया कि हमारे लिए सांसद बनना, एमपी बनना हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, हम समाज के लिए और अति पिछड़ों के लिए जो है और निषाद आरक्षण की लड़ाई हम लड़ रहे हैं, उसकी आवाज़ को हमारे नेता बुलंद कर रहे हैं। तो एमपी बनना, एमएलए बनना, बहुत एमएलए एमपी घूम रहा है, बहुत एमएलए एमपी का नाम भी आप, आप पहली बार कोई आया कि मिलेगा, बोलेगा कि भैया हम फलानवा विधायक हैं, हो सकता है कि आप पहली बार परिचय आपको हुआ होगा। लेकिन हमारी नेता का प्राथमिकता नहीं है कि एमएलए बने, मिनिस्टर बने, लोकसभा बने, राज्यसभा बने, काउंसिल जाए, वो नहीं है। प्राथमिकता है कि आप गरीबों की आवाज़ को बुलंद करें।
चलिए, तो अभी वीआईपी के प्रवक्ता देवज्योति जी थे और जिन्होंने आ, इस रथ यात्रा यात्रा का पूरा स्वरूप बताया और साथ ही साथ ये जो जो फ्लैक्स बनाया जा रहा है, चार हजार फ्लैक्स बना दिए गए हैं और पूरे बिहार में कल से चालीस हजार फ्लैक्स लगा दिए जाएंगे कि आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं। अब देखना है कि मुकेश सहनी किस गठबंधन में जाते हैं या फिर आने वाले लोकसभा चुनाव में अकेले ही मैदान में उतरते दिखेंगे। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।